60 लाख पेंशन भोगियों के लिए केंद्र सरकार ने किया बड़ा ऐलान। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने कहा कि कोरोना संकट को ध्यान में रखते हुए सरकार ने provisional pension की समय सीमा अब एक साल तक बढ़ाने का फैसला किया है। यह रिटायरमेंट डेट से काउंट किया जाएगा। Department of Pension and Pensioners Welfare और Department of Administrative Reform and Public Grievance के साथ ऑनलाइन बैठक में जितेंद्र सिंह ने कहा कि सरकार ने provisional pension को लिबरल बनाने का फैसला किया है। उन्होंने निर्देश दिया कि Family pension के लिए क्लेम मिलते ही विभाग को इसे जल्द से जल्द जारी कर देना चाहिए। इसके लिए फैमिली मेंबर की तरफ से डेथ सर्टिफिकेट का जमा करना पर्याप्त है। ऐसे मामलों को पे एंड अकाउंट डिपार्टमेंट में भेजने की जरूरत नहीं है। जितेंद्र सिंह ने कहा कि आज सरकार ने provisional pension को एक साल तक बढ़ाने का फैसला किया है। यह रिटायरमेंट डेट से लागू होगा। उन्होंने कहा कि कुछ मामले ऐसे आए हैं जिनमें सरकारी कर्मचारियों की रिटायरमेंट के बाद मौत भी हो गई, लेकिन वे अपना पेंशन पेपर जमा तक नहीं कर पाए। ऐसे में परिवार की मुसीबत को बढ़ाना नहीं घटाना है। इस कठिन घड़ी में ऐसे परिवार के साथ खड़े होने की जरूरत है। सिंह ने इन मामलों में विभाग को जल्द से जल्द पेंशन पेमेंट ऑर्डर करने का निर्देश दिया, जिससे कि पेंशनर्स के परिवार को एरियर का भुगतान किया जा सके। Disability pension में मिलेगी एक मुश्त रकम। इसके अलावा नेशनल पेंशन सिस्टम यानी NPS एम्प्लॉय के लिए एक मुश्त मुआवजे के भुगतान को लेकर भी सुविधा का विस्तार किया गया है। नियम के तहत अगर कोई सरकारी कर्मचारी ड्यूटी के दौरान डिसेबल हो जाता है और सरकार उसे नौकरी पर दोबारा रखने का फैसला करती है तो ऐसे कर्मचारियों को एक मुश्त मुआवजे की राशि मिलती है। यह एक तरीके से disability pension होती है। डिजिटल मोड में होगा कम्युनिकेशन। इसके अलावा अगर किसी मामले में पीपीओ पेंशन पेमेंट तो दर्ज जारी कर दिया गया हो, लेकिन कोरोना के कारण वह अभी तक सेंट्रल अकाउंटिंग ऑफिस सीपीएओ या बैंक नहीं पहुंचा है, तो इन मामलों पर आगे की प्रक्रिया Control General of Account CGA की तरफ पूरी की जाएगी। सीजीए संबंधित पेंशन प्रोसेसिंग सेंटर या बैंक को डायरेक्टिव जारी करेगा और सारा कम्युनिकेशन डिजिटल मोड में किया जाएगा। वीडियो सिप से करें लाइफ सर्टिफिकेट लेने का काम। डापू ने सभी पेंशन डिस्ट्रीब्यूटिंग बैंक से कहा कि वे इस समय वीडियो आधारित कस्टमर आइडेंटिफिकेशन प्रोसेस यानी वीसीआईपी को अपनाएं। इसके जरिए बैंकों को लाइफ सर्टिफिकेट मिल जाएगा। बता दें कि यूको बैंक इस मामले में बहुत अच्छा काम कर रहा।